सुखी जीवन जीने के पंदरा नियम नमबर एक, दूसरों से अपने जीवन की तुलना ना करें, ना ही किसी को जज करें आप नहीं जानते कि कौन किस परिस्थिती से गुजर रहा है नमबर दो, दूसरे आपके विशय में क्या सोचते हैं, ये आपका विशय नहीं है, इस पर ध्यान ना दें नमबर तीन, दूसरों के कहे अनुसार ना चलें, आप अपने इंट्यूशन पर ही चलें जो काम आपको आनंद दे, जिसे करने में आप खुश रह सकते हैं, वही काम आप करें नमबर चार, खुश रहें क्योंकि किसी ने आपकी खुशी का ठेका नहीं ले रखा है, सिवाए आपके, खुद को खुश रखना आपकी जिम्मेदारी है नमबर पांच, अपने आप से प्यार करें, अपनी कम्यों को सुईकार करें, और अपनी ताकत पर ध्यान के इंद्रित करें, आप जैसे भी हैं, यूनीक हैं, अदभुत हैं, आपके जैसा दुनिया में कोई और नहीं है, आप अपने आपको पूरी तरह सुईकार करें 6. अपने जीवन में किसी भी घटना के लिए आप खुद जिम्मेदारी लें, किसी और पर दोश नहीं डालें, अपने परिवार की देखभाल पूरे शिद्दत के साथ करें, अपने कर्तव्य में कोई चूक ना रखें 7. ज्यादा ना सोचें, ये ठीक नहीं होता है, क्योंकि हर चीज आपके अनुकूल हो, ये जरूरी तो नहीं 8. चीजों को समय दें, क्योंकि समय लगभग सब कुछ सही कर देता है, इसलिए समय दें, कुछ चीजें समय के हातों में होती है 9. एक सुखी जीवन जीने के लिए आपका आत्म निर्भर रहना बहुत जरूरी है 10. अपने स्वास्त पर ध्यान दें, इसके लिए स्वस्त भोजन करें और नियमित रूप से व्यायाम भी करें, पर्याप्त नीद लें और तनाव से दूर रहें 11. नकारात्मक लोगों और चीजों से दूर रहें, नकारात्मक ता आपके जीवन में खुशी और संतुष्टी को कम कर सकती है अपने जीवन में आपके पास जो कुछ भी है उसके लिए आभारी रहें 12. अपने अतीत को सोचना बंद करें, जो हो गया सो हो गया, अब ऐसा कुछ करें कि आपका वर्तमान खराब न हो 13. दूसरों से कोई भी अपेक्षा रखना बंद कर दें, अपना काम सोयम करें, अपनी मुश्किलों का हल सोयम ढूंडने की कोशिश करें, ये सब तब ही संभव है जब आप कड़ी महनत करेंगे 14. दूसरों को खुश करने की कोशिश में ना लगे रहें क्योंकि हम सब को कभी भी खुश नहीं कर सकते 15. समय की कीमत समझें, बीते हुए कल और भविश्य की योजनाओं में ना रहकर, आज और अभी जीवन को एंजॉय करना सीखें आपको इस जीवन में जो कुछ भी मिला है उसके लिए परमात्मा को हमेशा धन्यवाद दें तो ये थे जीवन में खुश और संतुष रहने के लिए कुछ नियम, उमीद है ये जानकारी आपके काम आएगी थैंक्स फर वोचिंग